दोस्तों, ग्रेजुएशन पास Mukhymantri Kanya Utthan Yojana पचास हजार रुपए के लिए जो है दोबारा से फॉर्म फिलअप स्टार्ट कर दिया गया। अगर आप जो है ग्रेजुएशन पास हैं और अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरे हैं तो आप जो है इस योजना के तहत पचास हजार रुपये पा सकते हैं। इसके लिए आवेदन शुरू कर दिया गया। अभी मैं आपको जो है एक नोटिस दिखाता हूं, फिर मैं आपको बताऊंगा ताकि आप जो है उस नोटिस के अकॉर्डिंग समझ सके कि कब से कब तक आप पास हैं तो आप इस योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसमें कौन लोग अप्लाई करते हैं। देखिए, सबसे पहले समझिए Mukhymantri Kanya Utthan Yojana. कन्या का मतलब क्या, सिर्फ जो है गर्ल्स लोग, बालिका ही यहाँ पे फॉर्म को भरती हैं, भले वो मैरिड हो या अनमैरिड हो, और ग्रेजुएशन जो है वो कंप्लीट करने चाहिए बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो वो जो है अप्लाई कर सकती है, भले वो फर्स्ट डिवीजन पास हो, सेकेंड डिवीजन पास हो या थर्ड डिवीजन पास हो, किसी भी डिवीजन से वो पास होती हैं तो Mukhymantri Kanya Utthan Yojana के लिए एलिजिबल होती हैं और फॉर्म को अप्लाई करती हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो एक नोटिस जो यहाँ पे निकला हुआ शिक्षा विभाग के द्वारा, बिहार सरकार Mukhymantri Kanya Utthan Yojana अंतर्गत मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना हेतु स्नातक उत्तीर्ण छात्राओं से ऑनलाइन आवेदन से के संबंध में यहाँ लिखा हुआ है कि उत्तीर्ण सभी कोटि के छात्राओं को प्रोत्साहन भत्ता के रूप में एकमुश्त पचास हजार रुपए दिए जाने हेतु पोर्टल, ये मेधा सॉफ्ट का पोर्टल के बारे में बताया गया है, पर आवेदन प्राप्त किया जा रहा है। आवेदन की जो अंतिम तिथि है 31 दिसंबर 2023 तक निर्धारित है। मतलब ये कि 31 दिसंबर 2023 तक आप जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले ये डेट खत्म हो चुका था, लेकिन फिर से जो है यहाँ पे डेट को अंतिम तिथि बढ़ा के निर्धारित कर दिया गया है। अब यहाँ बोला गया कि इसके लिए कौन लोग पात्र होंगे, तो देखिए बिहार राज्य का स्थायी निवासी होना चाहिए, राज्य के अंदर अवस्थित जो भी मान्यता प्राप्त डिग्री या विश्वविद्यालय कॉलेज है वहां से आप उत्तीर्ण होने चाहिए, और 1 अप्रैल 2021 से लेकर 30/9/2023 के बीच जो है आप पास आउट हैं तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। आप लोग बोलेंगे कि 30/9/2023 के बाद अगर कोई पास है तो वो कैसे फॉर्म भरेगा, तभी उसका जो है अलग से लिंक आएगा। अभी आप लोग वेट करिए। फिलहाल जो है 1 अप्रैल 2021 से लेकर 30/9/2023 के बीच, इस बीच आप कभी भी उत्तीर्ण हैं ग्रेजुएशन तो आप जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे बताया गया है कि आपको जो है कोई भी आ, राष्ट्रीयकृत बैंक खाता चाहिए, मान्यता प्राप्त निजी बैंक आपको होना चाहिए जिसमें अथवा इंडियन पोस्टल बैंक भी चल सकता है। तो ये आप जो है डिटेल्स भर के फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ये आप यहाँ देख सकते हैं। 31 दिसंबर तक अब जो है आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ देखिए बोला गया कि यदि पात्र लाभुक दिनांक 31 दिसंबर 2023 तक अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराते हैं तो यह समझा जाएगा कि वे योजना का लाभ लेने के लिए इच्छुक नहीं है, तो इतना के पश्चात उन्हें अगला मौका नहीं दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप एलिजिबल हैं तो जरूर फॉर्म भर लीजिएगा, वरना बाद में अब आपको मौका नहीं मिलने वाला है। बहुत सारे ऐसे लोग हमको मेल किए थे पर्सनली कि सर हम ग्रेजुएशन पास हैं लेकिन अभी तक हमको पैसा नहीं मिला है, हमने आवेदन नहीं किया हुआ है। तो देखिए उनके लिए यहाँ पे डेट आ गया है, पुनः उनको मौका मिल रहा है इकतीस दिसंबर तक फॉर्म भरने के लिए। तो वीडियो को आप शेयर कर दीजिए हम सभी दोस्तों के साथ, ताकि उन लोगों को पता चल सके कि Mukhymantri Kanya Utthan Yojana का फिर से जो है आवेदन शुरू कर दिया गया।
अब कैसे फॉर्म को भरना है, देखिए एक जरूरी सूचना आप सबको देनी थी फ्रेंड्स। मैंने जो है एक नया चैनल स्टार्ट किया हुआ है जिसका नाम है स्कीम विथ दिलीप। आप यूट्यूब पे जाएंगे, सर्च करेंगे स्कीम विथ दिलीप तो आपको ये मेरा चैनल जो है दिख जाएगा। अभी जो है मात्र नौ सब्सक्राइबर्स हुए हैं और मैंने अभी तक दो वीडियो डाला हुआ है। देखिए ये चैनल स्टार्ट करने का मेरा मेन मकसद क्या है, डीएस हेल्पिंग पे जैसे वीडियो आ रही है वैसे आएगी ही आएगी, लेकिन यहाँ पे हम जो है कुछ इंपोर्टेंट स्कीम, योजना, Banking, लोन के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड है इन सब इन सब तरह के वीडियो देखने के लिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी जरूर बता दीजिए। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी लोग इस चैनल को भी सपोर्ट करेंगे। तो योजना से रिलेटेड सभी जानकारी जो है अब आपको इस चैनल पे मिलने वाला है। चलिए अब बात करते हैं कि कैसे आपको जो फॉर्म को अप्लाई करना है Mukhymantri Kanya Utthan Yojana के लिए। आपको मेधा सॉफ्ट की वेबसाइट पे आ जाना है। मैंने आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। मैं आपको शुरू से दिखाता हूँ। देखिए मेधा सॉफ्ट की वेबसाइट ये है। आप इस वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो मैट्रिक पास के लिए होता है, इंटर पास के लिए स्कॉलरशिप जो मिलता है। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको जो Mukhymantri Kanya Utthan Yojana यहाँ पे आपको मिलेगा। आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे इस प्रकार से जो है ओपन होगा और यहाँ आप देखेंगे Result पब्लिकेशन बिटवीन एक अप्रैल 2021 से लेकर इकतीस नौ 2023। आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे फ्रेंड्स आप इस पे क्लिक करेंगे आपका इस प्रकार से पोर्टल ओपन होगा। यहाँ स्टूडेंट का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर स्टूडेंट पे क्लिक करेंगे। अगर आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे उसके बाद आपको लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन कब करना होगा, जब आपका यूजर आईडी पासवर्ड आएगा। तो अभी आपके पास लॉगिन आईडी पासवर्ड नहीं आएगा क्योंकि अभी आप फिर सिर्फ रजिस्ट्रेशन करेंगे और उसके बाद अप्लाई करेंगे। तो हम चलिए एक रजिस्ट्रेशन करके बताते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका यहाँ देखेंगे तो इस प्रकार से आएगा डिक्लेरेशन। आप इन सबको जो है टिक कर देंगे और इनको टिक करने के बाद से कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद से यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे अपना जो है यूनिवर्सिटी का नाम चुनाव करेंगे। आप कौन सी यूनिवर्सिटी से पास किए हैं। बिहार की जितने भी यूनिवर्सिटी है वो सारा यूनिवर्सिटी यहाँ पे आपको शो करेगा। यहाँ देखिए Indira Gandhi national open university, IGNOU का भी यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है। इसके अलावा नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी पटना का भी है। हर यूनिवर्सिटी का आपको मिल जाएगा। Patna university, Purnia university, Rajendra agriculture university, Pusa Samastipur, south Bihar central university, सभी यूनिवर्सिटी का नाम मिलेगा। तो आप यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम चूज करेंगे कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी से पास किए हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी चूज किया। अब यहाँ पे आपको जो है यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर या इनरोलमेंट नंबर आपको लिखना है। तो आपके मार्कशीट के ऊपर जो है यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन नंबर और इनरोलमेंट नंबर आपको मिल जाएगा और मार्कशीट नंबर भी आपको मिल जाएगा। आप मार्कशीट को देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से मार्कशीट होता है। आप देखेंगे तो यहाँ पे ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी का ये मार्कशीट है मेरे पास। यहाँ पे आप देखेंगे तो देखिए आपका यूनिवर्सिटी कुछ भी हो सकता है। अब आपको ढूंढना होगा मार्कशीट के ऊपर कि आपका मार्कशीट नंबर किधर है। देखिए ये मार्कशीट नंबर है, आप यहाँ देख सकते हैं। और यहीं पे आपको जो है दिया गया है एक चीज और, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर दिया हुआ है, देख रहे हैं ना यहाँ पे, और यहाँ पे आपका मार्कशीट नंबर दिया हुआ है। तो जैसे से लिखा हुआ है वैसे वैसे लिखना है। अगर 2023 स्लैश ऐसे करके लिखा हुआ है तो 2023 स्लैश ऐसे करके आप लिखिएगा। मतलब जैसे जैसे मार्कशीट नंबर लिखा हुआ है स्लैश लगा के डैश लगा के वो सब उसी तरह से उसी फॉर्मेट में आप क्या करेंगे यहाँ पे अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर या इनरोलमेंट नंबर दोनों में से कोई एक ही लिखना है और यहाँ मार्कशीट नंबर लिखना है, फिर फादर्स नेम, फिर डेट ऑफ बर्थ का यहाँ से चॉइस करना है और गेट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो आपका डाटा जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे उठा लेगा। यहाँ डिटेल्स आप लिखेंगे ना तो ऑटोमेटिक आपका जो है डेट ऑफ बर्थ, अपना नाम, सब चीज ऑटोमेटिक यहाँ पे उठा लेगा और आगे का प्रोसेस हो जाएगा। यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है कि आपका नाम नहीं शो करता है। यहाँ पे अगर आप रजिस्ट्रेशन नंबर, मार्कशीट नंबर ये सब लिख के आप गेट डिटेल्स पे क्लिक कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे कैंडिडेट्स का नाम नहीं शो होता है। तो उस केस में फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अपने यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट करना है। हो सकता है कि आपका जो जानकारी है उसमें कोई ना कोई दिक्कत हो गया हो या अभी तक अपडेट नहीं हुआ हो, इस वेबसाइट पे आपका जानकारी छूट गया हो। तो अगर आपका Result आ चुका है और आप पास हैं और आपको यहाँ पे जानकारी भर के गेट डिटेल्स पे क्लिक कर रहे हैं तो आपका नाम नहीं शो हो रहा है, तो उस केस में आपको यहाँ पे बोला गया है कि आप जो है यूनिवर्सिटी से कॉन्टेक्ट करिए, ठीक है ना। तो ये चीज आप जरूर करेंगे क्योंकि आप एलिजिबल है तो हंड्रेड परसेंट आपको मिलना ही मिलना है, लेकिन नहीं आ रहा तो टेक्निकल फॉल्ट हो सकता है। अब आप एक बार यूनिवर्सिटी में विजिट करिए कि क्या यहाँ पे दिक्कत हो रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे जो है गेट डिटेल्स पे क्लिक करते हैं। जैसे फ्रेंड्स आप जानकारी लिख के यहाँ पे प्रोसीड करेंगे तो आपका यहाँ पे नाम ऑटोमेटिक शो कर देगा। उसके बाद आप यहाँ पे प्रोसीड वाले पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, अब आपको यहाँ पे जो है अपना डिस्ट्रिक्ट नेम, यहाँ पे आपको ब्लॉक नेम चूज करना है। इसके बाद यहाँ पे अपना जो है जेंडर, इसके वजह से नाम यहाँ लिखेंगे, आधार नंबर लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ लिखे, वेरीफाई आधार पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है आधार वेरीफाई हो जाएगा। फिर यहाँ मोबाइल नंबर लिख के जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई करेंगे। फिर ईमेल आईडी यहाँ से आपको लिखना होगा और जनरेट ओटीपी क्लिक करेंगे, ईमेल पे ओटीपी जाएगा, ईमेल को वेरीफाई करेंगे। यहाँ बैंक डिटेल्स देना होगा आपको, एफएससी कोड, बैंक का नाम, account number, confirm account number, ये सब आपको जानकारी को भरना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है रेसिडेंशियल डोमिसाइल सर्टिफिकेट के बारे में मांग रहा है, तो यहाँ पे अपना जो है निवास प्रमाण पत्र की संख्या लिखेंगे। तो आपने सर्टिफिकेट जरूर बनवाया होगा, नहीं बनवाएंगे तो बनवा लीजिएगा तुरंत। रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट आपको यहाँ देना होगा। इशू डेट, इशू बाय किसके द्वारा ये सर्टिफिकेट इशू किया गया है, यहाँ पे ऑप्शंस आएंगे, सीओ, आरओ, इस तरह से आएगा। इसके वजह से इस कैप्चा कोड को यहाँ भरेंगे और फाइनलाइज पे क्लिक करेंगे। फाइनलाइज पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपका जो है दिखा देगा आपका सारा जानकारी की जो भी आपने यहाँ पे जानकारी दिया सब चीज सही है कि नहीं है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो बैक जाके एडिट करिएगा, नहीं गलती है तो आप यहाँ रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। रजिस्टर पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, आपका यहाँ रजिस्ट्रेशन जो है कंप्लीट हो जाता है और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका सारा जानकारी यहाँ पे शो होता है। आप इसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास हार्ड कॉपी एक कॉपी रख लीजिएगा। अब आगे का प्रोसेस हम आपको बताते हैं। अब इसके बाद क्या करना है, देखिए इसके बाद आपको क्या करना है, वेट करना है। दस दिन पंद्रह दिन, मतलब ऐसे समय लगते हैं, दो वीक तीन वीक लग जाता है कभी कभी, तो आपको वेट करना है। होगा क्या, वेरिफिकेशन होगा। सरकार जो है आपके डॉक्यूमेंट्स को चेक करेगी, आपके डिटेल्स को वेरीफाई करेगी। अगर आप सही पाए जाते हैं तो आपको जो है एक यूजर आईडी पासवर्ड भेजा जाता है आपके मोबाइल पे, ईमेल पे। आप उस यूजर आईडी को यूज करेंगे और उसके बाद से क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे और यहाँ लॉग इन फॉर स्टूडेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको यूजर आईडी पासवर्ड बोलेगा, लिखिए, और लिख के आप लॉग इन करेंगे और उसके बाद आप अपना जो है फॉर्म को फाइनल सबमिट करेंगे। तो ये चीज आगे का प्रोसेस है। अब आप रजिस्ट्रेशन कर लिए, अब आपको जो है वेट कर लेना है। जब आपका यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा सारा डिटेल्स तो आपको जो है पेमेंट यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये सिंपल सा प्रोसेस होता है। आप जो है इस प्रकार से फॉर्म को अप्लाई करेंगे। I hope आपको समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।